अस्सलाम वालेकुम। हम लोग class_2nd की urdu पढ़ रहे हैं और इसमें हम लोगों ने बहुत सारे चैप्टर को मुकम्मल कर लिया है। कल हम लोगों ने चैप्टर नंबर 6 पढ़ा था। इसमें शहद की मक्खी के बारे में बताया गया था कि वो कैसे वर्क करती है और कैसे लोगों को फ़ायदा पहुंचाती है, कितनी मेहनत करती है। और इसी के ज़रिए से हम लोग इसकी एक्सरसाइज कंप्लीट करेंगे। पहले एक्सरसाइज में वर्ड मीनिंग है। पहला वर्ड है क्या? अजीब। अजीब वर्ड का मतलब होता है अनोखी। मखलूक, मखलूक का होता है कि खुदा की बनाई हुई। मखलूक मतलब होता है कोई भी चीज़ जो खुदा की बनाई हुई उसको मखलूक बोलेंगे। हैरान रह जाना मतलब होता है कि हैरत में पड़ जाना। मेहनत मतलब होता है कि मजदूरी। सेहत मतलब होता है कि तंदुरुस्ती। दूसरी एक्सरसाइज देख लेते हैं, क्वेश्चन आंसर है। देखिए दूसरी एक्सरसाइज क्या है, सवालों के जवाब दीजिए। पहला क्वेश्चन क्या है, शहद की मक्खी फूलों से रस किस तरह निकालती है? तो हम लोगों ने पीछे पढ़ा था कि एक लंबी सुई की मदद से वो फूलों से रस निकालती है। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि एक लंबी सुई की मदद से, सुई की मदद से वो फूलों से रस निकालती है, रस निकालती है। देखिए एक लंबी सुई की मदद से वो फूलों से रस निकालती है। दूसरा क्वेश्चन हम लोगों का क्या है, शहद कहाँ इकट्ठा होता है? हम लोगों ने क्या पढ़ा था इसमें कि मोम से बने 6 खाने वाले घर में। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि मोम से बने 6 खाने, मोम से बने 6 खाने वाले घर में, वाले घर में। देखिए हम लोगों ने दो मुकम्मल कर लिया है। फिर तीसरा क्वेश्चन क्या है कि शहद की मक्खियों की देखभाल कौन करता है? तो इसके जवाब में हम लोग ने पढ़ा था कि जो शहद की मक्खी का राजा होता है वो कोई काम नहीं करता, वो आराम करता है। जो शहद की मक्खी की रानी होती है वो सब काम करती है। तो यहाँ पर लिख देंगे कि रानी मक्खी, रानी मक्खी, रानी मक्खी। फिर चौथा क्वेश्चन है कि मोम से क्या क्या बनता है? तो हम लोगों ने पढ़ा था कि मोम से क्या बनता है, मोमबत्ती बनती है, मरहम बनता है और शहद बनता है। तो यहाँ पर लिख देंगे मोमबत्ती, मोमबत्ती और मरहम, मरहम और शहद वगैरह, और शहद वगैरह। मोम से क्या क्या बनता है? मोमबत्ती बनती है, मरहम बनता है और शहद बनता है। फिर पांचवा क्वेश्चन क्या है हम लोगों का, शहद हमारे किस काम आता है? शहद हमारे सेहत के लिए और हर बीमारी के लिए काम आता है। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे सेहत के लिए और हर बीमारी में काम आता है। सेहत के लिए, सेहत के लिए और हर बीमारी में काम आता है,
कौन बीमारी हो जाती है।
काम आता है। फिर दूसरा देखिए एक्सरसाइज क्या है इसकी, अलिफ और बे हिस्सों में से फिक्रे मिलाकर जुमले बनाइए। मतलब ये जो सेंटेंस है इसको मुकम्मल करना है, इसको हम लोगों को मैच करना है। मैच the column जो नहीं होता वो ये वही है। देखिए पहला क्या है कि शहद की मक्खियों के घर को देखकर बड़े बड़े कारीगर हैरान रह जाते हैं। तो नंबर 5 में हम लोग इसको मिला देंगे। देखिए नंबर 5 में मिला देंगे। फिर है शहद की मक्खी के मुंह में एक डंक होता है जिसकी मदद से वो फूलों से रस निकालती है। तो यहाँ पर नंबर 1 में मिला देंगे। फिर अगर रानी नाराज हो जाती है तो राजा उसे मनाने आता है, नंबर 4 में मिला देंगे। फिर है शहद हमारे किस काम आता है, तो शहद हर बीमारी में काम आता है, तो नंबर 2 में मिला देंगे। फिर अगर मक्खी गंदी जगह बैठकर आती है तो रानी मक्खी उससे नाराज हो जाती है, तो नंबर 3 में मिला देंगे। देखिए हम लोगों ने इसको अच्छे से मिला लिया है। आप एक्सरसाइज इसकी देख लीजिए और अपनी नोटबुक में इसको उतार लीजिएगा। और आप लोगों को जो भी समझ में नहीं आएगा आप कमेंट में बताइएगा, मैं उसको बता दूंगी आपको। और इसी तरीके से हम लोग धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे। और आप ना जो पिछला सबक है आप इसको रिवाइज करते रहिए, इससे आने वाले सबक में आपको बहुत आसानी होगी। और आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।